मगर हमने देखा कि वहाँ पर भी हमको न्याय नहीं मिला। मगर अगर से हमारे वोटों से कांग्रेस और आघाड़ी चुनकर आती है और सत्ता में जब भागीदारी का समय आता है तो खासतौर से मुस्लिम माइनॉरिटी को साइड किया जाता है। आपने देखा कि हमारे राहुल गांधी साहब कोल्हापुर आए, कोल्हापुर आने के बाद में वो विशाल गढ़ तक नहीं गए। वहाँ के जो मजलूमों पर जो जुल्म हुआ उसको किसी ने नहीं देखा। कांग्रेस ने उसके तरफ दो अल्फाज नहीं बोला। यही नहीं बल्कि पार्लियामेंट में जो वकाफ का एक्ट आया उस पर जो पूरी ताकत से उसका विरोध करना चाहिए, कांग्रेस पे रही नहीं, बल्कि किसी ने उस पर कुछ कहा नहीं।
साथियों जय भीम, मैं हूँ इंजीनियर स्नेहा और आप देख रहे हैं nationalchaupal. महाराष्ट्र में विधानसभा के चुनाव का बिगुल बज चुका है और ऐसे में अंबेडकरवादी पार्टियों की तरफ से एक नई नई आवाज आ रही है और वह आवाज है बहुजन समाज पार्टी किसी न किसी अंबेडकराइट दल के साथ गठबंधन करे। अब इस बात को लेकर तभी पुष्टि हो पाएगी, चूंकि बहुजन समाज पार्टी की तरफ से अब तक कोई ऐसा बयान नहीं आया है, लेकिन वंचित बहुजन आघाड़ी की तरफ से बयान आया है और प्रकाश अंबेडकर इन्होंने ये बयान दिया है कि अगर बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी कोई इसको लेकर पहल करती है तो बात बन सकती है। इसी के साथ साथ आपको बता दें कि और भी अन्य दल जो कि अंबेडकराइट पॉलिटिक्स से संबंधित है, कांग्रेस भाजपा से अलग है, वह दल भी चाहते हैं कि एक साथ आकर तमाम अंबेडकराइट दलों ने चुनाव लड़ना चाहिए। बहुजन समाज पार्टी की इस इस गठबंधन को लेकर मुख्य भूमिका हो सकती है, लेकिन जब तक बहुजन समाज पार्टी की तरफ से कोई मुहर नहीं लगती, बहन मायावती जी की तरफ से कोई मुहर नहीं लगती, तब तक सारी की सारी जो चर्चा है वह हवा में ही होगी। लेकिन इसी बीच आपको बता दें कि तमाम अंबेडकराइट जो दल हैं वह महाराष्ट्र में चुनावी रण संग्राम के लिए लग चुकी हैं, अपने उम्मीदवारों की लिस्ट भी जारी कर दी है। वंचित बहुजन आघाड़ी जो कि प्रकाश अंबेडकर इनकी पार्टी है, प्रकाश अंबेडकर डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर इनके परपोते, इनका यह दल है और उनके माध्यम से बता दें कि आज उन्होंने 10 सीटों का ऐलान कर दिया है। इसके पहले 11 सीटों पर उन्होंने अपने कैंडिडेट घोषित कर दिए थे और आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके 10 सीटों पर अपने जो उम्मीदवार है वो घोषित कर दिए। ऐसे कुल मिलाकर बहु, वंचित बहुजन आघाड़ी की तरफ से 21 जो कैंडिडेट्स हैं, 21 उम्मीदवारों की लिस्ट आ चुकी है। वंचित बहुजन वंचित बहुजन आघाड़ी की तरफ से आपको बता दें कि इसके पहले ऐसी विधानसभा, वो 11 विधानसभाएं कौन सी है जहां पर उन्होंने कैंडिडेट जो है वो डिसाइड कर दिए हैं। उसमें से खान खानापुर, शेगांव, औरंगाबाद, लोहा, दक्षिण नांदेड़, साकोली और Nagpur south west, Dhamangaon railway, Washim, Sindkhed Raja और रावेर ऐसी यह ग्यारह विधानसभा ऐसी थी जहाँ पर वंचित बहुजन आघाड़ी इन्होंने अपने कैंडिडेट पहले ही दे चुके हैं। अब बता दें कि वो दस सीटों पर आज वंचित बहुजन आघाड़ी ने जो घोषणा की है वो दस सीटें कौन सी है। सबसे महत्वपूर्ण बात, वंचित बहुजन आघाड़ी सामाजिक समीकरण को ध्यान में रखते हुए अपने कैंडिडेट्स के नाम घोषित कर रही है। वंचित बहुजन आघाड़ी का अभी जो फॉर्मूला आप देख पा रहे हैं वो दस सीटों के लिए उन्होंने सिर्फ द, ये वो दस सीटें वो हैं जहां पर मुस्लिम बाहुल एरिया है और उस क्षेत्र में मुस्लिमों की संख्या अधिक है और उन्हें ही वंचित बहुजन आघाड़ी इन्होंने लीडरशिप दी है, उन्हें ही उन्होंने प्रत्याशी बनाया है। सबसे पहले आपको बता दें कि मलकापुर विधानसभा से इन्होंने अपना कैंडिडेट डिक्लेयर कर दिया है वंचित बहुजन आघाड़ी ने। बाड़ापुर विधानसभा, परभनी विधानसभा है, औरंगाबाद की मध्य विधानसभा जहां पर मुस्लिम बाहुल एरिया है वहां पर, इसके साथ गंगापुर विधानसभा है। वहीं आपको बता दें कि कल्याण पश्चिम विधानसभा से भी उन्होंने मुस्लिम कैंडिडेट दिया है। तो आपको बता दें कि एक एक करके हम आपको बता दें हैं कि मलकापुर विधानसभा से वंचित बहुजन आघाड़ी के प्रत्याशी कौन रहेंगे। उन्होंने आज वंचित बहुजन आघाड़ी के माध्यम से जो घोषणा की है उनके अनुसार शहजाद खान सलीम खान यह मलकापुर विधानसभा के कैंडिडेट रहेंगे वंचित बहुजन आघाड़ी के। वहीं आपको बता दें कि बाड़ापुर विधानसभा से खतीब सैयद नातिकोद्दीन इन्हें टिकट दिया गया है। परभनी विधानसभा जो कि मुस्लिम बाहुल क्षेत्र है वहां से भी सैयद समी सैयद साहेब जान इन्हें टिकट दिया गया है। वहीं औरंगाबाद मध्य विधानसभा से जावेद मोहम्मद इसाक इन्हें वंचित बहुजन आघाड़ी की तरफ से अपना प्रत्याशी बनाया गया है। गंगापुर विधानसभा जो कि वंचित बहुजन आघाड़ी का यह क्षेत्र है वहां सैयद गुलाम नबी सैयद गफूर इन्हें वहां कैंडिडेट बनाया गया है। अयाज गुलजार मौलवी इन्हें कल्याण पश्चिम विधानसभा जो कि मुंबई से सटी हुई है, इस विधानसभा से अयाज गुलजार मौलवी इन्हें कैंडिडेट बनाया गया है, इन्हें प्रत्याशी बनाया गया है। आपको बता दें कि पुणे की हड़पसर विधानसभा है और यहाँ से भी वंचित बहुजन आघाड़ी की तरफ से मोहम्मद अफरोज मुल्ला इन्हें कैंडिडेट बनाया गया है। वहीं मान विधानसभा है वहां से इम्तियाज जाफर नदाफ इन्हें वहां का कैंडिडेट बनाया गया है। आरिफ मोहम्मद अली अली पटेल इन्हें शिरोड विधानसभा से कैंडिडेट बनाया गया है। वहीं अलाउद्दीन हयात चांद काजी इन्हें सांगली विधानसभा से कैंडिडेट बनाया गया है। तो इस प्रकार से ये दस वो सीटें हैं जहां पर वंचित बहुजन आघाड़ी ने मुस्लिम कैंडिडेट दिए हैं। बता दें कि महाराष्ट्र के अंदर वंचित बहुजन आघाड़ी नया समीकरण सेट करना चाहती है, जिसमें दलित मुसलमान गठजोड़ का यह नया समीकरण वंचित बहुजन आघाड़ी की तरफ से देखा जा रहा है। लेकिन बात यह है कि यहाँ पर दलित वोट जो है वो एक मुश्त नहीं पड़ता। दलित वोट कुछ बसपा के पास है, कुछ दलित वोट वंचित बहुजन आघाड़ी के पास है और कुछ दलित वोट राष्ट्रवादी के पास है और कांग्रेस के पास भी है। ये भी नहीं कहा जा सकता कि भारतीय जनता पार्टी के पास दलितों का वोट नहीं है। तो ऐसे में दलित वोट जो है वह महाराष्ट्र में दलित वोटों का बिखराव बहुत बड़ी तादाद में है और ऐसे में वंचित बहुजन आघाड़ी तो जो समीकरण बना रही है वह समीकरण कितना जमीन पर उतरेगा वो अभी नहीं कहा जा सकता। लेकिन जिस प्रकार से वंचित बहुजन आघाड़ी अपना सोशल फॉर्मूला व सोशल इंजीनियरिंग का फॉर्मूला बना रही है वह फार्मूला तारीफ के काबिल है और लोगों में अब इसकी जो इसका जो एक्सेप्टेंस है वो बढ़ता जा रहा है। लेकिन लोगों के अंदर एक और चीज़ है, चूंकि बहुजन समाज पार्टी भी महाराष्ट्र के अंदर अपना वोट बैंक रखती है और ना सिर्फ वोट बैंक रखती है बल्कि उनका अच्छा खासा जनाधार है। पार्टी की यहाँ पर बहुत सारी गतिविधियाँ बहुजन समाज पार्टी की होते रहती है, महाराष्ट्र प्रदेश के अंदर ही नहीं बल्कि महाराष्ट्र के हर जिले में और विधानसभा में बहुजन समाज पार्टी का अपना गठबंधन, अपना संगठन है। तो ऐसे में लोग यह चाहते हैं कि दो अम्बेडकराइट जो दल है और उसके साथ जितने भी छोटे मोटे दल हैं वह भी अगर साथ आते हैं तो शायद दलितों का जो वोट है वो एक मुश्त हो सकता है और विधानसभा चुनाव में अच्छे नतीजे भी देखे जा सकते हैं। जिस प्रकार से बहुजन समाज पार्टी के पास कुछ बैकवर्ड्स वोट है, कुछ ट्राइबल वोट है, कुछ दलित वोट है और कुछ मुस्लिम वोट है, सिमिलरली उसी प्रकार से वंचित बहुजन आघाड़ी के पास भी इसी प्रकार से वोट है और अगर ये एक मुश्त होता है या एड ऑन होता है तो बात बन सकती है। इस प्रकार की बात लोगों की तरफ से कही जा रही है। फिलहाल वंचित बहुजन आघाड़ी ने अपने चुनावी बिगुल को फूंक दिया है और उसके बाद अब वंचित बहुजन आघाड़ी लगातार अपने कैंडिडेट्स के जो नाम है वो घोषित करती हुई जा रही हैं। इस संदर्भ में आपका क्या मानना है, इस सोशल इंजीनियरिंग के फार्मूले को आप कैसे देखते हैं वंचित बहुजन आघाड़ी के? कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। बने रहे nationalchaupal पर, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।